नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज के इस संडे के Mac mini से रिलेटेड Q and ए में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में दोस्तों बहुत मजेदार मजेदार क्वेश्चन आपके आए हैं और ये सारे क्वेश्चन जो है मेल किए गए हैं। तो मैं बिना समय गवाए एक एक करके आप सभी के प्रश्नों का बहुत ही शानदार जवाब देने वाला हूं। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए, बेल आइकन को भी बजाइए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। दोस्तों पहला सवाल आया है वो है रोहित का, वो थाने से लिखे हैं और इनका क्वेश्चन है कि Mac mini कितने डिस्प्ले सपोर्ट करता है। अगर आप थंडरबोल्ट से करते हैं तो दो थंडरबोल्ट आपको पोर्ट देखने को मिलेगा। 60 हर्ट्ज के दो सिक्स के डिस्प्ले आप इसमें लगा सकते हैं और एचडीएमआई के थ्रू आप एक 60 हर्ट्ज का 4K display को इजीली आप लगा सकते हैं। तीन डिस्प्ले आप लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप यूएसबी हब इस्तेमाल कर सकते हैं तो एक डिस्प्ले और आप लगा सकते हैं। दोस्तों अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन आया है ये आया है राहुल का कि ये पूछते हैं कि Mac mini कितने समय तक चलता है। तो मेरे ख्याल से ये पूछना चाहते हैं कि ये कितने वर्षों तक इसकी लास्टिंग है। तो देखिए दोस्तों, अगर आप इसको अच्छे से इस्तेमाल कर रहे हैं तो चार से पाँच साल तक तो इसका अपडेट ही आएगा एप्पल की तरफ से। चार से पाँच साल तक सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू ये आपका Mac mini वैसे भी जिंदा रहने वाला है। और आज के डेट में, आज के इस संदर्भ में मैं देख रहा हूँ कि 2015-16 का भी Mac mini लोग इजीली चला रहे हैं। तो ये मान करके चलिए, अगर आप एक गुड यूजर हैं, अच्छे से चलाते हैं, इसको गिराते नहीं हैं, इसको आप फिजिकली डैमेज नहीं करते हैं, तो ये आपको सात आठ साल तक आराम से साथ दे देगा और आप खुद थक करके इसको अपग्रेड कर लीजिएगा। दोस्तों अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ से। Mac mini इतना अच्छा क्यों है? अब ये इतना अच्छा सवाल है, ये इनका सवाल है, ये है शालिनी का एक सवाल है। शालिनी मध्य प्रदेश से पूछे, एमपी से। Mac mini के बारे में बहुत सारा वीडियोज है, आई बटन में आप देख लीजिएगा इतना अच्छा क्यों है। लेकिन इन शॉर्ट में आपको बता दूं कि इसमें M2 chip लगा हुआ है Mac mini M2 में और एट जी बी से सिक्सटीन जी बी तक रैम आपको देखने को मिलेगा। Eight core C P U, ten core G P U के साथ ही काम करता है। इसके प्रोसेसर बहुत कमाल का है, क्योंकि एप्पल का प्रोडक्ट है, लॉन्ग लास्टिंग के लिए भी बहुत अच्छा है और इसके साथ ही साथ productivity, video editing, audio editing, audio production, ये सारे काम बहुत इजीली कर सकते हैं। हल्के फुल्के गेमिंग भी कर सकते हैं ये इतने सारे फीचर्स के साथ। और सबसे कमाल की बात ये है कि ये बहुत ही चीप प्राइस में है। आपको 50 से साठ हज़ार के बीच में हमेशा इसके जो प्राइसेस है Mac Mini M2 का वो वेरीज करते रहता है। बीवीडी सेल आने वाला है, देखिए कितना प्राइस होता है, बहुत ही सस्ता में मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर के एक अच्छा बजट में कमाल का ये मास्टरपीस एप्पल की तरफ से है। तो दोस्तों अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये भी पूछे हैं, ये पटना से ही पूछे हैं। ये पूछ रहे हैं कि क्या मैं Mac mini में रैम जोड़ सकता हूँ। इनका सवाल है संतोष जी का। Mac mini 2023 में जो M2 वाला आया है, इसको आप खरीदते समय ही आप अपग्रेड कर सकते हैं, या तो एट जी का आप लगा सकते हैं या तो आप सोलह जी का लगा सकते हैं, और वो भी अपग्रेड खरीदते समय ही उसके प्राइसेस आपको वेरी करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि इसको जैसे विंडोज़ में करते हैं पीसी बिल्ड करते समय कि भाई फिजिकली इसको खोल करके कर लूँ, तो ऐसा संभव नहीं है। आप उसी समय सोच समझ करके लें और उसी समय अपग्रेड करें, तो ये संभव नहीं है। आपको खरीदते समय ही ये चीज़ ध्यान देना होगा। दोस्तों अगला सवाल है संतोष जी का, ये पावरगंज से, पता नहीं पावरगंज का इनका क्वेश्चन है। ये पूछ रहे हैं कि मैक का फुल फॉर्म क्या है। तो दोस्तों मैक का फुल फॉर्म है मीडिया एक्सेस कंट्रोल। दोस्तों हम नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं और ये अजय जी का है, अजय मेहता करके एक हैं, ये हैं थाने के ही, और इनका सवाल ये है कि क्या 2023 में एक नया Mac mini हम लोग को मिलेगा, वो भी एम थ्री चिपसेट के साथ। तो इनका जो क्वेश्चन है बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इससे रिगार्डिंग मैं एक वीडियो भी बना दिया हूं, आप आई बटन में चेकआउट कीजिएगा। इसका पूरा वीडियो है कि 2023 में नेक्स्ट Mac mini मुझे देखने को मिलेगा कि नहीं। लेकिन मैं आपको इन शॉर्ट बता दूं अजय जी कि 2023 में तो नहीं देखने को मिल रहा है एम थ्री, लेकिन 2024 में देखने को मिल जाएगा। लेकिन कब और क्या-क्या फीचर्स हो सकते हैं वो सारा उस वीडियो में मैं बताया हूं, आप जाकर के उसको जरूर देखिएगा, आपके सारे सवाल का जवाब बिल्कुल मिल जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन जो है वो बहुत ही कमाल का है। ये परमाणु जी हैं लखनऊ से, लखनऊ से परमाणु जी का क्वेश्चन है कि क्या मैं Mac mini को लैपटॉप से कनेक्ट कर सकता हूं। तो अगर आप वीजीए पोर्ट, एचडीएमआई पोर्ट, इसके थ्रू आप अगर कनेक्ट करना चाहते हैं लैपटॉप को, अपने पारंपरिक लैपटॉप और कंप्यूटर को जैसे कनेक्ट करते हैं, तो ये संभव नहीं है, आप इसको ऐसे नहीं कनेक्ट कर सकते हैं। आपको अगर कनेक्ट करना है तो आप स्क्रीन शेयरिंग के थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हैं, वो भी अगर सेम वाईफाई पर दोनों रहेंगे डिवाइसेस तभी आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर समझ में नहीं आएगा तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, वीडियोस भी मैं बना दूंगा आप लोग के लिए ताकि आपको क्लियर हो जाए। और दोस्तों आप जो देख रहे हैं, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो आप भी आप कमेंट्स के माध्यम से कोई सवाल पूछ सकते हैं, नेक्स्ट वीडियो में आपके क्वेश्चन को शामिल किया जाएगा। नहीं तो डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी है, उससे आप सीधे ईमेल कर सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आपके सारे सवालों का मैं जवाब जरूर दूंगा। तो दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ, और जो अगला सवाल आने वाला है ये आया है कूलर, कूलर लिखा हुआ है, पता नहीं क्या है, कूलर से सिर्फ आया है इनका कि Mac mini किस कलर का है। दोस्तों Mac mini दो कलर में आता है, एक सिल्वर कलर में आता है, एक ग्रे कलर में आता है। तो आपको जो कलर पसंद आएगा आप ले सकते हैं, लेकिन आपने ये नहीं बोला है कि आपको Mac mini M1 का कलर चाहिए या Mac mini M2 का कलर जाना है। तो दोस्तों वैसे आपको ग्रे और सिल्वर दोनों कलर में अभी फिलहाल मौजूद है, आप देख सकते हैं। दोस्तों एक सवाल किए हैं और इनका नाम समझ में नहीं आया है, बेसिकली जो है एमपी के हैं, इनका क्वेश्चन है कि सबसे नया मैक ओएस क्या है। दोस्तों अभी वर्तमान में सबसे नया मैक ओएस जो है, जो अभी रन कर रहा है पब्लिकली, वो है macOS ventura 13.5.1 का लेटेस्ट अपडेट आया है। दो दिन पहले ही मैं इस पर वीडियोस बनाया हूँ, आई बटन में वो भी देखने को मिल जाएगा। और इस चैनल पर बहुत सारे वीडियोस है, उसको भी आप चेकआउट कीजिएगा। और उसके कुछ नए फीचर्स भी आए हैं, उन फीचर्स का भी लुत्फ उठा सकते हैं। कुछ नई नई चीज़ें भी आ गई है macOS ventura में। और वैसे अगर नेक्स्ट मैक ओएस की बात किया जाए तो लॉन्च हो चुका है, बीटा वर्जन में अभी चल रहा है और उसका नाम है मैक ओएस सोनोमा। उसके भी फीचर से रिगार्डिंग वीडियोस है, आप उसको भी चेकआउट कर लीजिएगा। उस सेगमेंट पर पहुंच चुके हैं जो सबसे लास्ट क्वेश्चन आ चुका है, तो छोटू कुमार का है, इनका क्वेश्चन है कि एप्पल का ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है। दोस्तों एप्पल का ऑपरेटिंग सिस्टम जो है आईओएस है। अब ये आईफोन का ऑपरेटिंग सिस्टम आईओएस है, लेकिन अगर आप मैक की बात कीजिएगा तो मैक ओएस है और इसी तरह से आईपैड ओएस है। आप ये नहीं पूछे हैं कि आपको कौन सी डिवाइसेस का ऑपरेटिंग सिस्टम जानना है। तो ये था आज का Q & A। आपको ये वीडियोस अच्छी लगी और कोई मन में सवाल उमड़ घुमड़ रहा है तो आप पूछ क्यों नहीं लेते हैं? आप पूछिए, लिखिए डिस्क्रिप्शन में, या तो डिस्क्रिप्शन में मेरा ईमेल आईडी है, वहां से भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आपके क्वेश्चन को एड्रेस करते हुए वीडियोज में जरूर बना दूंगा और नेक्स्ट Q & A में आपको शामिल करूंगा। तो दोस्तों अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं बिल्कुल सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कीजिए, बेल आइकन को बजाते हुए। बाय।